पाकिस्तान में बड़ा हादसा हुआ है पाकिस्तान इंटर्नेशनल एयरलाइंस की लाहोर से कराची जाने वाली फ्लाइट कराची एयरपोर्ट के पास दुरगटना ग्रस्त हुए माना जा रहा है कि इस विमान में करीब सो लोग सवार थे पी आईए की प्रवक्ता वें दुर्गटना की पुस्टी की और कहा की फ्लाइट एट्री टू-जिरो नाइटी एट्री एट्रियों को लेकर जा रही थी बिस्मिल्ला रह्मान रहीं इनल्लाह वइनलाह राजियों एक नहाए कि दिल खराश वाक्या हुआ हमारा जहाज एटी टू-टी जो लाहुर से कराची आ रहा था फाइनल अप्रोच पे स्टाबश था जो आखरी हमने आवास सुनी है पाइलिट साब की वो ये कह रहे थे कि मुझे एक टेक्टिकल प्रॉब्लम है और उन्हें फाइनल अप्रोच से उनको खा गया कि दोनों रन्रे लेंडिंग के लिए तार हैं आप लिए लेंड कर सकते हैं लेकिन पाइलिट ने फैसला कि वो गो राउंड करना चाहते हैं किस वज़ा से क्या टेक्निकल मस्टा था विमान लाहौर से कराची जा रहा था और मलीर में मौडल कॉलोनी के पास जिन्ना गार्डन अलाके में दुरगटना गरस्त हो गया विमान गरने से कई मकानों में आग भी लग गई बता दें कि हवाई दुरगटनाओं के आकड़े जुटाने वाली संस्था एरक्राफ्ट क्रेश रिकॉर्ड ऑफिस के मताबिक पाकिस्तान में अब तक 80 से जादा विमान दुरगटना हो चुकी हैं जिनमें 1000 से जादा पाकिसार विमान हादसे के मलवे से अब तक 14 लोगों की लाशिन निकाली जा चुकी हैं और बाकी गहलों को अस्त्वतार ले जाया गया है PIA के CEO ने बताया कि पाइलिट ने कहा कि विमान के दोरों इंजिन काम नहीं कर रहे थे जिसके चलते ये बड़ा हादसा हुआ बताया जा रहा है कि विमान पीशे की ओट से क्रेश हुआ है बाद में विमान का अगला हिस्सा बिल्डिंग से टकराया इसलिए संभाबना जताई जा रही है कि विमान के अगले हिस्से में बैठे कई आत्री ठीक है पाकिस्तान की प्रधानमंत्री इम्रान खान ने कहा की PIA विमानहासे से दुखी और हैरांग हूँ मैं PIA के CEO अर्शद मनिप के संपर्क में हूँ वो कराची के लिए रवाना हो चुके हैं और बचाव और राहत्र टीमों के साथ घटना स्थल पर है अभी ये प्राथमित्ता हैं तक काल सारी जाचें शूर की जाएंगी आए यादके बाद में पर भाद है अगरे जाएंगे आएंगी आए ये बाद में अगरे हो आए ये ज्रीन गारे जाएया जाए याइज है यह अधिए हैं आप जानी होई हैं आप पार शे गाड़ियों में आपके बेदें जली हुई है